अब देखो ये ratio last में इसले लिया मैंने और एक ICR छोड़ा वा थो दोनों एक जैसे ही है देखने में similar है आपका और formula भी लगबग लगबग सेम हुआ सबसे पहले तो concept देखो return on investment क्या होता है जैसे मालो ये business है और ये honor है ये honor business में जब पैसे लगाएगा तो कहने को तो capital है लेकिन दूसरे mind में सोचेगा मैंने business में invest किया है और जब इस business से ये profit कमा पाएगा मालो इसने लगाया 10,000 और इस business से profit कमाया इसने 1000 रुपे 10,000 रुपे लगाके 1000 रुपे income कमा लेता है तो मैं इससे जानना चाहता हूं कि percentage के terms में आपको जो पैसे लगाएं कितना return आ गया return on investment return का मतलब कितनी कमाई हुई जो आपने पैसे लगाए net profit ratio से compare मत करना जितना पैसा लगाया उसमें कितना return हुआ तो answer आपने बोला कि sir 10% है कैसे निकाला 10% जितना कमाया divided by यानि जो लगाया वो क्या है capital into में 100 लेकिन normally आगे जैसे जैसे आप जाओगे तो capital का मतलब होता है आपका जो honor लगा रहा है वो भी और जो honor उधार इधर उधर से जो arrangement करके ला रहा है वो भी माना जाता है capital का हिस्सा ही loan तो होता है लेकिन कहीं न कहीं capital का हिस्सा भी माना जाता है तो इसलिए यहाँ पे रखा गया capital employed अब capital employed क्या होता है आपको पता है capital employed का formula मैंने बताय हुआ है balance sheet से shareholder fund तो सिर्फ capital से भी काम चला सकते हूँ जैसे यहाँ पे return on investment 10% है क्या मैंने यहाँ पे loan वगरा लिया क्योंकि information नहीं था तो मैंने सिर्फ किस से information निकाल लिया capital से अब बात करते हैं यह profit इस profit में से tax minus नहीं है इस profit में से dividend minus नहीं है इस profit में से interest minus नहीं है क्योंकि यह सारे खर्चे आपके बाद के खर्चे है तो आपको वो profit रखना है जिसमें से ना तो tax minus हो ना ही interest minus हो ना ही dividend minus हो इसको हम और detail में समझते हैं हमारा सबसे पहले जो profit आता है जिसमें से tax interest उसको हम बोलते हैं EBIT earning before interest and tax और इसको मान लो जो भी EBIT है हम इसमें से पहले minus करते हैं interest interest को जब minus करेंगे तो ये वाला जो profit generate होगा ये होगा earning before अब मान लो मैं आपको ये 100 रुपे दे दू और interest 10 रुपे दे दू तो हमें जो profit ये वाला profit है न ultimately मैं इसको EBIT बोलूँगा ये EBIT है मैं अगर आपको 100 रुपे दे दू यानि earning before tax but after interest बोल सकता हूँ मैं tax तो minus नहीं हुआ लेकिन interest minus हो गया और मैं interest दे दू तो क्या आप EBIT निकाल पाओगे निकाल सकते हो 100 आया होगा 10 को minus करने के बाद तो आप 10 plus करके निकाल सकते हो ठीक है इसलिए आपको sequence जानना जरूरी है इसमें से minus क्या करेंगे tax अगर हम tax को minus कर दे तो जो result generate होता है उसे बोलते हैं EAT Earning after tax बहुत जगा PAT भी बोलते है profit after tax इस पैसे की मैं बात करूं यह जो पैसा है इसमें से फिर minus होता है PD preference share का dividend जो भी हो X, Y, Z अब इसके बाद जो result आता है उसे बोलते हैं Earning for equity जो result आया अब इसमें से meeting में बुलाए जाता है और बोला जाता है हम आपको मानलो यह 100 रुपए यह 100 रुपए निकल गया है तो उसके लिए हम बचाना चाहते हैं पैसे और 50 रुपए आपने पैसे इंवेस्ट किया है कुछ न कुछ तो मिलना चाहिए वो बांट दिया जाएगा आप में तो इसमें से जितना पार्ट बचा लिया जाता है उसको बोलते है Retain Earning Retain Earning आपने सुना होगा BSTM Award जो पैसे बचा लिए और ये पैसे क्यों बचाएगे सिर्फ ये बोलके बताये गया कि इसको फ्यूचर में हम क्या करेंगे यूज करेंगे जितना पार्ट आप में बांट दिया गया उसको बोलेंगे Dividend उसको बोलते हैं Dividend अब Taxes इस Dividend पे भी दिया जाता है ठीक है उसको बोलते है Corporate Dividend Tax तो वो तो बहुत डिटेल में आगे चले जाएंगे लेकिन हमारा इस Ratio से कितना Information चाहिए बस ये चाहिए होगा Examiner सिर्फ इतना Point हम से आगे पीछे करके देगा ठीक है अब मुझे Question मैं पूछूँगा आप मुझे जवाब देना मान लो मैंने आपको Direct ये दिया 100 रुपए ठीक है और Tax Rate मैंने बताया आपको Suppose करो या मैं देता हूँ आपको 160 रुपए 140 देते हैं या 100 रुपए कोई बात नी Point में आ जाएगा कोई बात नी 60% Tax तो ये जो 100 रुपए आया है ये Tax को माइनस करने के बाद आया है ये रिजल्ट होगा यानि Tax को माइनस करने के बाद जब ये रिजल्ट जनरेट हुआ तो 60% कोई भी Amount रहा होगा यहां पे उसमें से 60% माइनस कर दिया होगा हमें अगर ये पॉइंट देगा Examiner तो हमें यहां पहुचना है क्योंकि यही वाला पॉइंट हमारा यहां पे यूज होगा है के नहीं तो Examiner कभी भी आपको ये पॉइंट देगा ही नहीं जब भी देगा आपको ये देगा EAT देगा तो अगर Examiner ने 100 दे दिया और Tax का Rate दे दिया तो आपको अच्छे से पताई के 100 में Tax 60% माइनस करने के बाद आया है तो ये Equal To होगा तो हमें डिरेक्ली यहां से इस स्टेज पे कैसे जाना है इस स्टेज पे जाने के लिए 100 डिवाइड़ बाइ 40 इंटू में अगर हम ये इस तरीके से स्टेजी फॉलो करें तो हम यहां पे नहीं पहुँचेंगे हम डिरेक्ली कहां का Answer निकाल पाएंगे यहां का ठीक है डिरेक्ली यहां से हम Answer फाइंड कर पाएंगे यहां का अब आपको Loan देगा Loan पे Rate of Interest देगा आपको आपको Interest निकाला जा सकता है मैंने बता दिया सपोसकर 20 रुपए का Interest है तो सबसे पहले तो हम यहां पहुँच गे और यह अगर मैं Calculation करू तो यह Calculation मेरा बनता है 250 रुपए आप निकाल लो 250 का 60% आप यहीं पे पहुँच जाओगे अगे निकालोगे तो आपका 100 रुपए ही आएगा ठीक है तो आपको यह दे रखा था पॉइंट ध्यान से देखना यह पॉइंट दे रखा था आपको इस पॉइंट से यहां तक पहुँचना जरूरी है इस पॉइंट से तो पहले यहां पहुचोगे स्टेप बाइ स्टेप तो यहां से यहां किस चीज का डिफरेंस रहेगा सिर्फ और सिर्फ टेक्स का अगर 60% टेक्स देता है तो आपको 40 मान के करना है क्योंकि 60 तो माइनस हो चुका है और यह किसके इक्वल है 40 यहां पहुचके मैंने 20 रुपए इंटरस दे दिया आपको तो यह आ गया और यह 270 हम क्या करेंगे यहां पर यूज कर लेंगे तो आपको क्या करेगा examiner प्रॉफिट आफ्टर टेक्स देगा जब आपको प्रॉफिट आफ्टर टेक्स बोला है तो बताओ interest माइनस होगा या नहीं होगा क्योंकि आफ्टर टेक्स टेक्स किस स्टेज़ पर माइनस हो रहा है इसके बाद यानि इंटरस के बाद तो अगर मैं प्रॉफिट आफ्टर टेक्स बोलू तो अल्रेडी हम समझ जाओगे के interest क्या है माइनस है अब बोल सकता है profit आफ्टर टेक्स एंड आफ्टर इंटरेक्स तो वो confuse करने वाली बात है बोला जा सकता है profit आफ्टर इंटरस्ट बट बिफोर टेक्स बताओ कौन से लेवल का information दे रहा है यह दिया गया सिर्फ इंटरस्ट को एड़ करके ऊपर चले जाओगे अगर बोलता है profit बिफोर इंटरस्ट एंटरस्ट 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 तो आपको कौन सा information दे रहा है सीधा EBIT तो आपको question में हमेशा समझना पड़ेगा कि examiner ने दिया क्या है और किस stage पर हमें जाना है तो अब मैं operating profit profit before interest and tax EBIT का formula लिख देता हूँ है नहीं कुछ भी यह net profit P&L वाला या profit after tax PAT plus क्या plus करेंगे इसमें हम जो tax amount होगा plus क्या करेंगे हम tax और plus कर देंगे इसमे interest हम पहुँँ जाएंगे EBIT पर क्लियर है इसको EAT कर देते हैं यहां से समझ में आ जाएगा EAT क्लियर है capital employed क्या होगा shareholder fund अब shareholder fund बताओ क्या होता है debenture equity share reserve and surplus share warrant जो heading याद किया था वो है non current liability भी पता है आपका debenture आपका यह कैसे निकलेगा यह इंफेक्ट आपने बिजनस सट्टी में भी एक चैप्टर है वहां पे थोड़ा सा डिस्क्राइब किया हुआ और एक्जाम में भी पूछा जाता है कई बार आपको calculate करने को तो यह निकाला retain earning क्या होता है पता चला जो पैसा last में बचा लेते हैं अपने future के